स्वतंत्रता सेनानी विनोध किनारी वालक जिनका निधन 1942 में 10 अगस्त को हुआ था किनारी वालका जन्म 20 सितंबर 1924 को गुजरात के एहमदाबाद में हुआ था उन्होंने 8 अगस्त 1942 से शुरू हुए भारत छोडो आंदोलन में पूरी सक्रेता से भाग लिया आंदोलन के दोरान किनारी वाला के कॉलेज के विद्यार्थी एहमदाबाद में कत्र हुए ब्रिटिश सरकार के खिलाफ नारे लगाते हुए उन्होंने 10 अगस्त 1942 को भारत छोडो का आहवान किया पुलीस के सायक अधीक्षक अपने पुलीस बल के साथ आंदोलन स्थल पर पहुँचे और विद्यार्थियों पर गोली बरसाने का आदेश दिया इसी गोली बारी में विनोध किनारी वाला आंदोलन स्थल पर ही शहीद हो गए अग्ड़ को बारी में बारी में बारी में विद्यार्थियों पर पहुचे अवाद।